नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel chiniya classes पर। तो आज अपने बात करेंगे rpsc jal bibhag bharti 2022 से संबंधित। तो आरपीएससी ने तकनीकी सहायक भूजल विज्ञान सहित विभिन्न पदों पर भर्ती हेतु अधिसूचना है वो जारी कर दी है। तो जानेंगे इन पदों के लिए जरूरी योग्यता और आवेदन करने की दिनांक समेत इसके लिए जरूरी परीक्षा शुल्क और आवेदन प्रोसेस क्या रहने वाली है, इसके अलावा सिलेक्शन प्रोसेस इसमें क्या रहेगी, तो संपूर्ण जानकारी पे अपने चर्चा करेंगे। वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा देखें ताकि संपूर्ण जानकारी आपको अच्छे से पता चल सके। वीडियो को लाइक कर दें, अधिक से अधिक शेयर कर दें और यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल chiniya classes पर पहली बार पधार रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी अवश्य दबा दें ताकि आपको इसी प्रकार की उपयोगी और नवीनतम जानकारी हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से समय समय पर उपलब्ध होती रहे। तो शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर द्वारा जारी अधिसूचना और दिनांक आप देख सकते हो 28 जनवरी 2022 को ये विस्तृत विज्ञापन है वो जारी किया गया है। तो इसमें कहा गया आयोग द्वारा भूजल विज्ञान के राजस्थान भूजल सेवा नियम 1969 के अंतर्गत कनिष्ठ भू भौतिकविद जूनियर जियोफिस्ट के पांच कनिष्ठ भूजल वैज्ञानिक के आठ पद तथा राजस्थान भूजल अधीनस्थ सेवा नियम 1973 के अंतर्गत तकनीकी सहायक रसायन के चार एवं तकनीकी सहायक भूजल विज्ञान के 36 पदों पर भर्ती हेतु ऑनलाइन आवेदन है वो आमंत्रित किए जाते हैं। पद अस्थायी है तथा विभाग से प्राप्त कुल रिक्त पदों की पदों की संख्या में कमी या वृद्धि है वो की जा सकती है। उनमें आरक्षित पदों की संख्या निम्नानुसार दे रखी है। तो ये आप वर्गीकरण देख सकते हो, कैटेगरी वाइज पोस्ट वाइज यहाँ पे बता रखा है। नेम ऑफ पोस्ट तो यहाँ पे बता रखा है कनिष्ठ भू भौतिकविद, कनिष्ठ भूजल वैज्ञानिक, कनिष्ठ सहायक रसायन, कनिष्ठ सहायक भूजल विज्ञान। और यहाँ पे देख सकते हो आप कैटेगरी वाइज इनका जो वर्गीकरण है वो दे रखा है। जनरल एससी के लिए, एसटी के लिए, ओबीसी के लिए, एमबीसी और ईडब्ल्यूएस। तो ये पूरा यहाँ पे इनका जो पोस्ट का टोटल है वो यहाँ पे दे रखा है। तो ये इसके लिए पदों का जो वर्गीकरण है वो रहेगा। फिर अपनी बात करें तो इनके लिए यदि आप आवेदन करना चाहते हो तो जरूरी शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए कि आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो। तो इनको आप अब देखते हैं, इसमें दे रखा है पदक्रम फर्स्ट कनिष्ठ भू भौतिकविद के लिए यदि आप इस पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हो तो इसके लिए जरूरी शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए। एमएससी जियोफिजिक्स, एमएससी जियोफिजिक्स और MTech electronics from a university और institute establish by law in India, यानी कि या तो आपने एमएससी जियोफिजिक्स में कर रखा हो यानी कि भूभौतिक विज्ञान में, या फिर आपने एमटेक इलेक्ट्रॉनिक्स में कर रखा हो किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान या यूनिवर्सिटी से। और फिर इसमें दे रखा है two year experience of handling geophysics equipment, यानी कि आपके पास इस पोस्ट के लिए आवेदन करने के लिए शैक्षणिक योग्यता के अलावा आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस भी होना जरूरी है। फिर अपने बात करें पदक्रम टू कनिष्ठ भूजल वैज्ञानिक, यदि आप इस पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हो तो इसमें दे रखा है MSc MTech MSc tech in geology और applied geology from a university establish by law in India और डिप्लोमा इन अप्लाइड जियोलॉजी देर का इसमें from India school of mines Dhanbad, यानी कि भू, कनिष्ठ भूजल वैज्ञानिक के लिए आप आवेदन करना चाहते हो तो आपके पास ये इसके लिए जरूरी शैक्षणिक योग्यता होनी चाहिए। फिर अपने बात करें पोस्ट नंबर थर्ड की, तो इसमें दे रखा है तकनीकी सहायक रसायन के लिए यदि आप आवेदन करना चाहते हो तो एमएससी इन केमिस्ट्री, यानी कि आपने रसायन विज्ञान के अंदर एमएससी कर रखा है तो आप इस पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हो। पोस्ट नंबर चार तकनीकी सहायक भूजल विज्ञान, तो इसमें MSc MTech MSc tech in geology और applied geology from a university establish by law in India और diploma in applied geology from India Indian school of mines Dhanbad, यानी कि इस पोस्ट के लिए आप आवेदन करना चाहते हो तो आपके पास ये जरूरी शैक्षणिक योग्यता होनी चाहिए। फिर देर का उक्त पदों के लिए working knowledge of Hindi written in Devanagari script and knowledge of Rajasthan culture, यानी कि राजस्थान संस्कृति और हिंदी देवनागरी लिपि में लिखने का नॉलेज भी आपके पास होना चाहिए। फिर देखिए आगे देर का इसमें उक्त पद की अपेक्षित शैक्षणिक योग्यता अर्हता के अंतिम वर्ष में सम्मिलित हुआ हो या सम्मिलित होने वाला व्यक्ति भी आवेदन करने के लिए पात्र होगा, किंतु उसे आयोग द्वारा आयोजित साक्षात्कार से पूर्व शैक्षणिक अर्हता अर्जित करने का सबूत देना होगा, अन्यथा वह पात्र हो जाएगा। यानी कि आप एमएससी कर रहे हो और एमएससी के फाइनल ईयर में सम्मिलित होने वाले हो या हो चुके हो तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो, लेकिन आपको जब आपका इसके लिए इंटरव्यू होगा उससे पहले पहले आपको फाइनल सिलेक्शन का जो सर्टिफिकेट है वो जमा करवाना पड़ेगा। फिर नोट लगा के यहाँ पे कहा गया कनिष्ठ भूभौतिकविद पदों के लिए उक्त प्रावधान लागू नहीं होगा, यानी कि आप जो पोस्ट नंबर वन में अपने चर्चा करी थी कनिष्ठ भूभौतिक विज्ञान भौतिकविद के लिए आप आवेदन करना चाहते हो तो आपने एमएससी जियो फिजिक्स के अंदर कर रखा हो या एमटेक इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर आप कर रखे हो, अंतिम वर्ष में हो तो आप इसके लिए आवेदन नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे स्पष्ट रूप से कह रखा है कि ये प्रावधान है वो कनिष्ठ भूभौतिकविद पदों के लिए लागू नहीं होगा। उक्त पदों के लिए अभ्यर्थी को शैक्षणिक योग्यता प्राप्त करने के पश्चात वांछित अनुभव ऑनलाइन आवेदन प्राप्ति के अंतिम दिनांक तक प्राप्त होना आवश्यक है। ऑनलाइन आवेदन प्राप्ति के अंतिम दिनांक तक निर्धारित अनुभव प्राप्त नहीं होने से अभ्यर्थी अपात्र होगा। यानी कि आप कनिष्ठ भूभौतिक पद के लिए आवेदन कर रहे हो तो आपके पास एजुकेशनल क्वालिफिकेशन तो होनी चाहिए पूरी, इसके अलावा आपके पास टू साल का जो हैंडलिंग जियोफिजिक्स इक्विपमेंट का जो एक्सपीरियंस अनुभव प्रमाण पत्र है वो भी लगवाना पड़ेगा। वो भी आपको आवेदन करने की जो अंतिम डेट है उससे पहले पहले, यदि आप बाद में आप लगाते नहीं हो तो आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा या अपात्र घोषित कर दिया जाएगा। तो इसमें आपको अंतिम डेट से पहले पहले इसका जो प्रारूप है उस पर आपको जरूरी शैक्षणिक योग्यता प्राप्त करके और वो आपको साथ में ऐड करना पड़ेगा। और इसका जो प्रारूप है वो हम इस वीडियो के लास्ट में हम दिखा देंगे कि किस प्रकार का प्रारूप, एक्सपीरियंस प्रारूप वो इस पोस्ट के लिए रहने वाला है। फिर अपने बात करें साक्षात्कार से पूर्व अभिव्यक्ति का आशय साक्षात्कार की प्रक्रिया प्रारंभ होने की दिनांक, यानी कि जिस आगे पीछे अपने पढ़ा था कि आपकी शैक्षणिक योग्यता साक्षात्कार से पहले पहले आपके पास होनी चाहिए, तो वो इस बारे में बता रखा है। फिर अपनी बात करें पे मैट्रिक लेवल यानी कि वेतन की बात करें तो पद क्रम संख्या वन व टू के लिए पे मैट्रिक लेवल एल चौदह और पद क्रम संख्या तीन व चार के लिए पे मैट्रिक लेवल इलेवन के अनुसार आपका जो वेतन है या वो आपको जो स्केल है वो दिया जाएगा। और राज्य सरकार के अनुसार परिवीक्षा काल में नियत मासिक वेतन है वो दिया जाएगा, यानी कि जो आपका परीक्षा काल दो साल का रहेगा जितने भी, तो उसमें आपका जो फिक्स वेतन है केवल वो भी आपको मिलने वाला है। तो ये होगी जरूरी शैक्षणिक योग्यता से जुड़ी महत्वपूर्ण बात। फिर अपने बात करें आगे तो इसमें दे रखा आयु सीमा, तो इस बारे में बता रखे है कि दिनांक एक एक दो हज़ार तेईस को न्यूनतम 20 वर्ष एवं अधिकतम 40 वर्ष की आयु कम से कम होनी चाहिए, यानी कि आपकी आयु 20 से 40 वर्ष के बीच में है तो आप आवेदन कर सकते हो। इसके अलावा इसमें अलग अलग कैटेगरी वाइज छूट प्रदान की गई है। जैसे अपने बात करें राजस्थान राज्य के लिए अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए आ, मेल कैंडिडेट की बात करें तो पाँच वर्ष की बात और सामान्य वर्ग की महिला को पाँच वर्ष की छूट। इसी प्रकार इस कैटेगरी में एस सी, एस टी या अन्य पिछड़ा वर्ग की बात करें तो यहाँ पे जो महिला है उनको दस वर्ष की छूट प्रदान की गई। इसी प्रकार ये अलग अलग कैटेगरी वाइज यहाँ पे संपूर्ण छूट का जो प्रारूप है वो यहाँ पे दे रखा है, तो आप इसको भी देख सकते हो। फिर अपने बात करें आगे अन्य विवरण में चयन प्रक्रिया सिलेक्शन प्रोसेस बता रखा है क्या रहेगा। तो अभ्यर्थियों का चयन साक्षात्कार के माध्यम से किया जाएगा। यदि विज्ञापन के आधार पर प्राप्त आवेदन पत्रों की संख्या अधिक होगी तो आयोग समीक्षा परीक्षा आयोजित कर अभ्यर्थियों की संख्या यथोचित सीमा से तय कर सकता है। यानी कि इसमें दे रखा है कि आपका सिलेक्शन प्रोसेस फर्स्ट में तो इंटरव्यू दे रखा है, लेकिन यदि आवेदन इसके अंदर ज़्यादा होते हैं तो आपका जो एग्जाम है वो भी कंडक्ट इसके अंदर करवाया जा सकता है, क्योंकि आवेदनों को एक जो परीक्षार्थियों को एक सीमित सीमा तक लाया जा सके। और समीक्षा परीक्षा का स्थान व मास, समीक्षा परीक्षा स्थान व तिथि के संबंध में यथा समय सूचित कर दिया जाएगा। यानी कि बाद में फॉर्म अप्लाई होने के बाद में फॉर्म को देखा जाएगा कितने फॉर्म भरेंगे, उस हिसाब से बाद में इसके लिए official notification जारी करके और बता दिया जाएगा। इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमसे जुड़े रहें, ताकि जब भी इससे संबंधित कोई भी ऑफिशियल सूचना आएगी हम चैनल के माध्यम से आपको जानकारी देते रहेंगे। फिर देर का परीक्षा एवं पाठ्यक्रम, तो समीक्षा परीक्षा वस्तुनिष्ठ रूप से ली जाएगी। सभी प्रश्न वस्तुनिष्ठ यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप की होंगे और विस्तृत पाठ्यक्रम वो वेबसाइट पर इसके लिए अपलोड है वो जल्दी कर दिया जाएगा। फिर देर का आवेदन अवधि, यानी कि आप इसके लिए आवेदन कब से लेके कर सकते हो कब तक, तो तीन फरवरी 2022 से लेकर के और 2 मार्च 2022 तक, यानी कि लगभग आप ये मान के चल सकते हो कि आपके पास अट्ठाईस से उनतीस दिन है या तीस दिन है इसके लिए आवेदन करने के, यानी कि तीन फरवरी से लेकर के और दो मार्च तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो। बाकी आवेदन आप जो करने की जो पूरी प्रोसेस है वो इसके official notification में दे रखी है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम ग्रुप chiniya classes का लिंक मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे आपको पूरा official notification का pdf मिल जाएगा, उसको भी आप अच्छे से देख सकते हो। यदि आप खुद से आवेदन करना चाहते हो तो देख के कर सकते हो। फिर अपने बात करें ऑनलाइन आवेदन में संशोधन, यानी कि आप ऑनलाइन आवेदन कर रहे हो और किसी प्रकार की कोई मिस्टेक हो जाती है तो संशोधन प्रोसेस है वो क्या रहेगी। तो ऑनलाइन आवेदन सबमिट किए जाने के पश्चात यदि आवेदक को किसी प्रकार की त्रुटि का पता लगता है तो अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन में ओटीआर यानी कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन प्रोफाइल में दर्शाए गए सभी के नाम, पिता के नाम, जन्म तिथि व लिंग के अतिरिक्त अन्य त्रुटि संशोधन है वो निम्नानुसार कर सकता है। तो ये पूरी इसका विवरण दे रखा है और आप यदि संशोधन करना चाहते हो तो अंतिम दिनांक यानी कि ऑनलाइन आवेदन आप मान के चल सकते हो, क्योंकि इसमें डेट दे रखी है दो मार्च 2022 तक। तो उसके बाद में दो मार्च से लेकर के और 12 मार्च तक आप इसके लिए संशोधन है वो करवा सकते हो और इसका जो चार्ज रहेगा वो आपको पाँच सौ रुपये इसमें संशोधन चार्ज देना पड़ेगा। तो बाकी जानकारी हमें इसमें दे रखी है, तो इसको भी आप अच्छे से रीड कर सकते हो। फिर अपने बात करें परीक्षा शुल्क, तो इसमें यदि आप आवेदन कर रहे हो तो आपका जो चार्ज है वो क्या लगेगा। तो सामान्य वर्ग राज, राजस्थान के क्रीमी लेयर श्रेणी व अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग हेतु आवेदक के लिए जो चार्ज रहेगा वो तीन सौ पचास रुपये। यदि आप नॉन क्रीमी लेयर श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग से बिलोंग करते हो तो आपका जो फीस रहेगा वो दो सौ पचास रुपये। यदि आप निःशक्तजन राजस्थान के एस सी एस टी जनजाति व उसकी वह व्यक्ति जिसकी आय ढाई लाख रुपए से कम है, ऐसे आवेदकों के लिए जो फीस रहेगी वो इसमें डेढ़ सौ रुपये यानी कि एक सौ पचास रुपये। टीएसपी क्षेत्र के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं बारह जिले के समस्त तहसीलों के शहरी आदिम जाति के आवेदक हो तो आपके लिए जो फीस रहेगा वो एक सौ पचास रुपये आवेदन शुल्क इसमें रहेगा। तो ये रहेगा परीक्षा शुल्क के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी। फिर अपने बात करें तो इस पर ऑलरेडी अपने चर्चा कर चुके हैं कि संशोधन प्रोसेस क्या रहेगी। तो हमने अभी आपको आगे बताया था कि इसका जो अनुभव प्रमाण पत्र है उसका प्रारूप कैसा होगा, तो ये उसका पूरा प्रारूप यहाँ पे दे रखा है। अनुभव प्रमाण पत्र यानी कि एक्सपीरियंस जो भी आपको साथ में लगाना है, विभाग कार्यालय संस्था का नाम, मेयर रजिस्ट्रेशन टोकन नंबर, ये पूरी जानकारी आपको इसमें भरनी है। और इसमें जो भी इसमें आवश्यक जो जानकारियाँ मांगी गई है सब आपको अच्छे से इसको फिल करवाना है। और फिल करने के बाद में आपको जब भी फॉर्म भर रहे हो उसके अंतिम डेट से पहले पहले आपको ये पूरा उसको साथ में आपको अटैच करके देना पड़ेगा। तो ये इसको भी आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से प्राप्त कर सकते हो, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये थी इस भर्ती से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी। उम्मीद करता हूँ हमारे द्वारा दी गई संपूर्ण जानकारी आपको अच्छे से समझ आई होगी। इसके आप बावजूद कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो, सॉल्यूशन मिल जाएगा। वीडियो को लाइक कर दें, अधिक से अधिक शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी अवश्य दबा दें ताकि आपको इसी प्रकार की उपयोगी और नवीनतम जानकारियाँ चैनल के माध्यम से समय समय पर उपलब्ध होती रहे। तो मिलेंगे अब नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक।